अस्सलाम वालेकुम, मैं महम शहज़ाद। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम बना रहे हैं Labanese Nights. ये Arabicdessert होता है। इसके लिए मैंने दूध लिया है 1 लीटर, चीनी ली है मैंने हाफ़ कप प्लस 3 टेबल स्पून। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। Sooji ली है मैंने यहाँ पर 3/4 कप। रोज़ वाटर लिया है मैंने यहाँ पर 2 टेबल स्पून। एक अदद अंडा ले लिया है हमने और Vanilla Essence लिया है हमने 1 टीस्पून। सबसे पहले मैं दूध के अंदर चीनी डाल दूँगी और चीनी को हम हल्का सा मेल्ट होने देंगे। लो टू मीडियम आंच पे हम चीनी को चमचे चलाते हुए मेल्ट कर लेंगे दूध के अंदर। चीनी मेल्ट हो चुकी है। अब मैं इसके अंदर Sooji डाल दूँगी। Sooji जब हम डालेंगे तो हैंड विक्स चलाते रहेंगे ताकि Sooji की गुठलियाँ ना बने इसमें। अब हम Sooji को चमचा चलाते हुए पका लेंगे। लो टू मीडियम आंच पे हम Sooji को पकाएंगे। 3 से 4 मिनट में Sooji फूल जाएगी और ये जो दूध है ये गाढ़ा हो जाएगा। इसमें हम मुसलसल चमचा चलाते रहेंगे। Sooji देखें फूलना शुरू हो चुकी है। जो दूध है वो जो है गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। इसको मैंने 2 से 3 मिनट पका लिया है हल्की आंच पर। देखें थिक होना शुरू हो गई है अच्छे से। अब मैं इसके अंदर रोज़ वाटर डाल दूँगी और साथ ही Vanilla Essence डाल दूँगी। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक प्याली में थोड़ा सा Sooji का मिक्सचर ले लिया है। इसको पहले मैं थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी ताकि हम अंडा डालें तो अंडे की सफ़ेदी इसमें पक ना जाए। तो इसको हम हल्का सा ठंडा करेंगे। ये थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब मैं इसके अंदर अंडा डाल दूँगी और अंडे को इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अंडे को मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं बिल्कुल हल्की दम वाली आंच कर दूँगी और Sooji के मिक्सचर में अंडे का मिक्सचर डाल दूँगी और इसको हम अच्छे से चमचा चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। देखें कितना गाढ़ा हो चुका है ये Sooji का मिक्सचर। अब हम इसका चूल्हा बंद कर देंगे। अंडे को हमने 1 मिनट के लिए पकाया है। देखें इतना ही गाढ़ा होना चाहिए आप लोगों का मिक्सचर भी। अब हम इसका चूल्हा बंद कर देंगे। यहाँ पर मैंने एक स्क्वायर डिश ले ली है। इसके अंदर मैं ये मिक्सचर डाल दूँगी। मिक्सचर डाल के हम इसको स्पैचुला की मदद से ही लेवल कर लेंगे थोड़ा सा और फिर मैं इसको ठंडा करने रख दूँगी। पहले हम इसको रूम टेम्परेचर पे थोड़ा सा ठंडा करेंगे और फिर हम इसको फ्रिज में रख देंगे 1 से 2 घंटे तक। ये अच्छे से ठंडा हो जाए, अच्छे से सेट हो जाए,
फिर हम इस पे आगे का काम करेंगे, वरना अगर हम पहले ही इस पे क्रीम लगा देंगे गरम गरम पर तो सारी क्रीम मेल्ट हो जाएगी।
यहाँ पर मैंने Whipping Cream ले ली है 1 कप, बिल्कुल ठंडी चिल्ड Whipping Cream है। इसको अब हम अच्छे से बीट कर लेंगे। इतना बीट करेंगे कि इसमें सॉफ्ट सी पीक्स बनना शुरू हो जाएं और जब हम बीटर उठाएं तो ये गिरे ना, इतना हम इसको बीट करेंगे। ठंडी ही Whipping Cream होगी तो जल्दी बीट हो जाएगी। आप इसको हैंड विस्क से भी बीट कर सकते हैं।
हमारी Whipping Cream ना मीठी थी तो इस वजह से मैंने इसमें चीनी नहीं डाली। अगर आपकी फीकी हो तो आप इसमें चीनी डाल लीजिएगा, पाउडर शुगर डालिएगा। एक से दो मिनट मैंने क्रीम को अच्छे से बीट कर लिया है। देखें ये इसमें अच्छे से सॉफ्ट सी पीक्स बनना शुरू हो गई हैं और ये अपने साइज़ में भी डबल हो चुकी है। अब मैंने यहाँ पर Sooji का मिक्सचर ले लिया है। ये बहुत अच्छे से सेट हो गया था, इसको मैंने तीन चार घंटे फ्रिज में छोड़ दिया था। अब मैं इसके ऊपर क्रीम लगा दूँगी जो हमने बीट करी थी। इसको भी हम एक लेवल कर देंगे। ये सारा क्रीम का मिक्सचर मैं इस पर डाल दूँगी और इस पर हम अच्छे से इसको फैला देंगे। ये मैंने क्रीम को सारा अच्छे से इस पर फैला दिया था, एक लेवल कर दिया था। अब यहाँ पर मैंने पिस्ते का पाउडर ले लिया है, इसके ऊपर मैं पिस्तों का पाउडर डाल दूँगी। ये तकरीबन भी मैंने वन फोर कप पिस्तों का पाउडर लिया है। इसके ऊपर हम अच्छे से पिस्तों का पाउडर डालेंगे। पिस्ते डालकर अब मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी तीन से चार घंटे के लिए। आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। और फिर ठंडा करके मैं आपको ये डिश आउट करके दिखाऊंगी।
ये बहुत ही मज़ेदार सा हमारा Labanese Night बन के तैयार हो चुका है। रेसिपी को लाजमी ट्राई करें और कमेंट्स में बताएं रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को मस्त लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली नई वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।